जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्च माह के पहले सप्ताह के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए एक मार्च से सात मार्च तक का समय कैसा रहेगा और इन सात दिनों में कौन कौन से ग्रह नक्षत्रों का परिवर्तन होगा, क्या योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र पर कैसा होगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। आपकी शिक्षा कैसी रहेगी सात दिनों में, आपका प्रेम संबंध कैसा रहेगा, आपका व्यापार कैसा चलेगा, नौकरी कैसी रहेगी, बेरोजगार लोगों की नौकरी का क्या होगा, विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, प्रेम जीवन, सभी के बारे में हम विस्तार से जानेंगे। तो सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। पास ही बने घंटी के बटन को भी दबा दें, इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सकेगी। तो दोस्तों, ये चंद्र राशि पर आधारित है और अगर हम चंद्रमा की बात करें तो इन सात दिनों में चंद्रमा मेष राशि से कर्क राशि तक जाएँगे, यानी आपके तीसरे भाव से आपके छठे भाव तक चंद्रमा की स्थिति रहेगी और इसी के अनुसार, स्थितियों के अनुसार ही आपकी दिनचर्या में परिवर्तन होता रहेगा। तो कैसा कैसा ये समय होगा, सबसे पहले हम एक मार्च की बात करते हैं। एक मार्च को चंद्रमा आपके तीसरे भाव में होंगे, यानी मेष राशि में होंगे और ये दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा समय रहेगा, क्योंकि ये जो तीसरा भाव होता है, पराक्रम का भाव होता है, भाई बहन का भाव होता है। दोपहर एक बजकर अठारह मिनट तक चंद्रमा यहीं रहने वाले हैं तीसरे भाव में और यहाँ आपको अपने भाई बहनों का साथ मिलेगा। और साथ ही देखिए, यहाँ आपके लिए यात्राओं का योग बन रहा है, आप यात्रा कर सकते हैं और इन यात्राओं से आपको लाभ की प्राप्ति भी होती हुई दिख रही है, यानी इन ये यात्राएँ जो हैं आपको लाभ दिला सकती हैं। पराक्रम भी आपका बढ़ा रहेगा और अपने पराक्रम से आप धन लाभ भी कमा सकते हैं। भाइयों का साथ मिलेगा और उनकी सहायता से काम पूरे होंगे और उनकी सहायता से आप कुछ सुखों में भी वृद्धि होगी। धार्मिक कामों में भी आपका थोड़ा रुझान बढ़ सकता है और आप के अंदर इस समय थोड़ी कलात्मकता हो सकती है, कला कलात्मक प्रेमी आप इस समय हो सकते हैं। तो ये जो दिन होगा ये आपके लिए काफ़ी अच्छा दिन रहने वाला है। इस दिन आप कुछ शौकीन मिजाज रह सकते हैं, कुछ शौक अपने पूरे आप कर सकते हैं और अपने शौक को आप कुछ धन कमाने में भी यहाँ लगा सकते हैं। तो ये जो समय होगा ये आपके लिए अच्छा रहने वाला है। अब हम बात करते हैं आगे आने वाले दिनों की, यानी कि दो और तीन मार्च के बारे में। चंद्रमा राशि परिवर्तित करेंगे और वृषभ राशि में आ जाएँगे, यानी आपके चौथे भाव में आ जाएँगे। और यहाँ चौथे भाव में, चौथा भाव जो होता है माता का भाव होता है, सुख का भाव होता है। तो ये दिन जो है दो आपके लिए बहुत ही अच्छे दिन रहने वाले हैं, यानी ये दिन आपके लिए यादगार दिन रहने वाले हैं। यहाँ आपको हर सुख में वृद्धि होती हुई दिखाई देगी। आपको यहाँ सुखों का अनुभव होगा। आप एक खुद को एक गुणवान व्यक्ति फील करेंगे, एक सर्वत्र गुणवान व्यक्ति आप यहाँ समझेंगे। समाज में भी मान सम्मान की आपके वृद्धि होने वाली है, मान सम्मान आपको दिया जाएगा, आपकी आवभगत की जाएगी, अच्छे मित्र आप यहाँ बना पाएँगे। इस समय आपके लिए कुछ अच्छे योग बने हुए हैं जिससे कुछ खरीदारी करने का योग है, आप कुछ वाहन वगैरह खरीद सकते हैं। और यहाँ देखिए आपके काम करने की गति बहुत तेज़ होगी, आप काम कर पाएँगे, अपने सभी कामों को पूरा कर पाएँगे। और देखिए जो बेरोज़गार लोग हैं उनके लिए बहुत अच्छे योग बने हुए हैं रोज़गार प्राप्ति के। तो इन दिनों में आप अगर आपने कहीं अप्लाई नहीं किया है तो अप्लाई ज़रूर करें, और अगर आपने अप्लाई किया हुआ है तो आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। अगर देखिए विद्यार्थियों की देखें तो विद्यार्थियों के लिए भी ये दो दिन चार और पाँच, दो और तीन मार्च का दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। आपको अपने एजुकेशन के फील्ड में अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे। आप इन दिनों में अगर किसी परीक्षा में बैठते हैं तो उसमें आपको अच्छे अंक मिलेंगे, आप उसमें अच्छी सफलता पाएंगे। तो विद्यार्थियों के लिए ये दो दिन बहुत अच्छे रहने वाले हैं, हर चीज़ का लाभ आप उठाते हुए दिखाई देंगे। इस समय आपका जो व्यवहार होगा वो काफ़ी भावुक रहेगा, दयालु भी आप रहेंगे, यानी आप किसी को कुछ दान देने के बारे में भी सोच सकते हैं और आत्मविश्वास भरा रहेगा। तो ये समय चतुर्थ भाव में चंद्रमा आपके लिए बहुत अच्छा यहाँ योग बना रहा है। आपको अपने कामों से संतुष्टि होगी, खुद आप अपने काम से संतुष्टि रखेंगे, जो बहुत अच्छी एक चीज़ है। माता का साथ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है और अगर आपकी माता वर्किंग है तो उनकी तरफ से कुछ लाभ की उम्मीद भी यहाँ बनी हुई है। माता के कारण आपका भाग्योदय यहाँ संभव है, उनके भाग्य की वजह से आपका कोई काम बन सकता है। तो इसके लिए आप देखिए प्रतिदिन माँ के पैर छूकर आशीर्वाद उनका ज़रूर लें और आपके सभी काम बनते चले जाएंगे। यहाँ माता का साथ आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देने वाला है। तो ये जो दिन है ये काफ़ी यादगार दिन आपके लिए रहने वाले हैं। इस समय आप अगर आप कुछ एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा ये समय है। आपको इस समय अच्छे योजनाएं देखने को मिलेंगी, कुछ ऐसा सौदा आपका आपको मिल सकता है जो आपको आगे लेकर जाएगा, तो काफ़ी अच्छा है। और यहाँ ससुराल पक्ष से भी कुछ धन प्राप्ति के योग बने हुए हैं, कोई अच्छा लाभ मिलने की उम्मीद बनी हुई है ससुराल पक्ष से, तो बहुत अच्छा ये समय समय आपके लिए बना हुआ है। अब हम आगे की दिनों की बात करते हैं। आगे चार और पाँच मार्च का दिन, तो देखिए चंद्रमा जो है आपके पंचम भाव में जाएंगे। पंचम भाव जो कि संतान का भाव होता है, और यहाँ देखिए राहु बैठे हुए हैं, तो चंद्रमा और राहु की युति हो रही है। तो ये जो युति है ये बहुत अच्छी हम नहीं कहते हैं, लेकिन बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी मिलेंगे और साथ ही सावधानी भी अब रखनी होगी इन दो दिनों में। धन आने के योग बने हुए हैं आपके लिए, यानी धन आपके पास इस समय आएगा, साथ में खर्चे भी होंगे, तो खर्चों से आपको ज़रूर सावधानी रखनी होगी, क्योंकि चंद्र राहु की युति आपके लिए खर्चों की तरफ इशारा कर रही है और थोड़ी मानसिक अशांति आपको दे सकती है। लेकिन आ, संतान की बात करें तो संतान की सेहत का आपको थोड़ा ध्यान रखना है। संतान की सेहत यहाँ खराब होती हुई दिख सकती है।
बाकी ये जो स्थिति होगी आपको कुछ सीखने की तरफ प्रेरित करेगी। आप कुछ नया सीखना चाहेंगे और मौज मस्ती भी करेंगे। यानी धन की आवक तो आपके पास है, इन दिनों में धन तो आएगा लेकिन खर्चा साथ में हो जाएगा, तो खर्चे पर थोड़ा सा कंट्रोल करके आपको ज़रूर रखना होगा। और साथ ही संतान का ख्याल भी रखना होगा, संतान संबंधी कुछ परेशानी हो सकती है। और देखिए संतान सुख का योग भी बना हुआ है और यहाँ राहु साथ में है, इसीलिए थोड़ा यहाँ परेशानी ये दे रहा है, मानसिक तनाव आपको हो सकता है। तो इससे, इसके लिए आप अपने स्वभाव पर ज़रूर कंट्रोल रखें, क्योंकि जिद्दी स्वभाव आपका थोड़ा हो सकता है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, इन दो दिनों को आप बड़ी ही आसानी से बिता पाएंगे। अब हम आगे की बात करते हैं चंद्रमा छः और सात फर मार्च की। तो चंद्रमा आपके छठे भाव में होंगे, कर्क राशि में होंगे। यहाँ जो चंद्रमा की स्थिति है वो आपके लिए कई ऐसे योग बना रही है जो आपके लिए दोनों तरह के लाभ, यानी आपको सतर्क भी रहना होगा और आपके लिए लाभदायक स्थितियां भी बनती हुई दिखाई दे रही हैं। देखिए जो छठा भाव होता है वो रोग का भाव होता है, ऋण का भाव होता है, शत्रु का भाव होता है। तो अगर आपकी माता को कोई दुख है, कोई परेशानी है, तो वो यहाँ थोड़ा आपको रिलैक्स होती हुई दिखाई देंगी। परेशानियों का अंत आपको होता हुआ दिखाई देगा, परेशानियां दूर होती हुई यहाँ दिखाई देंगी। और साथ ही आप इस समय ऐसा आपको होगा कि कुछ ना कुछ आप सोचते रहें, किसी काम को करने के बारे में आप सोचते रह सकते हैं और काफ़ी भावुक आप रहेंगे। तो प्रेम संबंध के लिए ये समय बेहद अच्छा है, प्रेम संबंध अच्छा रहेगा, पारिवारिक जीवन भी आपका अच्छा रहेगा। और इस समय आप किसी काम को लेकर अगर निर्णय लेना चाहते हैं तो अपने परिवार वालों की मर्जी से आप किसी काम के लिए निर्णय लें तो वो आपका सफल हो सकता है। सोच समझ कर निर्णय आपको लेना होगा। इसके अलावा अपने शत्रुओं से सावधान रहना होगा। हालांकि आप अपने शत्रुओं को बड़ी भली भांति पहचानते हैं और उनसे आसानी से आप बच भी सकते हैं। तो यहाँ देखिए छठे भाव में जो आपके चंद्रमा आया है तो यहाँ आपके लग्नेश और कर्मेश से संबंध होता है। तो जो मेडिकल क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए ये समय बहुत अच्छा बना हुआ है, अनुकूल है, उनको मान सम्मान इस समय मिल सकता है, यश की प्राप्ति हो सकती है। और अगर आप एक समाज सेवी हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा ये समय रहेगा, आपको कोई सम्मान की प्राप्ति दी जा सकती है। इस समय अवधि में अगर आपका कोर्ट कचहरी का कोई आ, काम बन आता है तो उसमें आपको भागदौड़ ज़्यादा रह सकती है। तो इन दोनों में अगर आप ऐसे किसी फैसले पर मोहर ना लगाएं तो आपके लिए अच्छा होगा, यानी ऐसे फैसलों में ना जाएं तो अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ अच्छे रिजल्ट्स इस दिन नहीं मिलने वाले हैं। अगर आप विदेश से जुड़े हुए हैं, विदेश से किसी तरह का काम करते हैं तो उसके लिए ये दो दिन बहुत ही बेहतरीन होंगे। विदेश सेटलमेंट के बारे में अगर आप विचार कर रहे हैं तो उसके लिए बहुत अच्छे दिन हैं, आप वहाँ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ी सावधानी आपको और रखनी होगी कि अगर किसी तरह की वाद विवाद की स्थिति आपको बनती हुई दिखे तो ऐसी किसी वाद विवाद की स्थिति में आप ना पड़ें, वरना आप परेशानी में होंगे और मानसिक तनाव ले लेंगे। तो इन चीज़ों से सावधानी रहना है। एक तो खर्चे पर भी नियंत्रण रखना है और किसी से वाद विवाद की स्थिति में पड़ने से भी बचना है। अगर हम ओवरऑल इस सप्ताह की बात करें तो ये सप्ताह आपके लिए कई तरह की खुशियाँ लेकर भी आया है और धन कमाने के कई मौके भी आपको देने वाला है। प्रेम संबंध, पारिवारिक जीवन आपके लिए अच्छे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। बीच बीच में थोड़ा सावधानी आपके लिए रखनी है, उनको सावधानी आप रखेंगे तो ये सप्ताह आपके लिए इस महीने की शुरुआत को बहुत अच्छा बना सकता है, धन कमाने के कई मौके दिला सकता है। तो दोस्तों, ये था मार्च माह के पहले सप्ताह का कुंभ राशिफल। अगली वीडियो में मिलेंगे अगले राशिफल के साथ। तब तक हमारी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।